सुसंध्या प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब घर पर सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हमारा हिंदी का पीरियड है, ओके? हिंदी की कक्षा है। हिंदी की कक्षा में आज हम करेंगे पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द बेटा ये ग्रामर का पार्ट है, ठीक है? इसका पर्यायवाची का मतलब होता है समान अर्थ बताने वाले शब्द पर्यायवाची कहलाते हैं, यानी जिसके कई मीनिंग निकलते हैं। मानो एक शब्द है, उस शब्द के बहुत सारे अर्थ निकल रहे हैं, बहुत सारे मीनिंग निकल रहे हैं, तो वो क्या बोलते हैं उसे? पर्यायवाची शब्द। जैसे कि मान लो अब आपका पहला अक्षर दिया हुआ है, उदाहरण दिया हुआ है आकाश। आकाश यानी क्या होता है बेटा? इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं स्काई। आकाश का पर्यायवाची बनता है नभ। नभ का मतलब भी आकाश होता है। गगन, गगन का मतलब भी आकाश होता है, यानी आकाश के दो मतलब है, नभ, गगन। आंख, आंख का पर्यायवाची बनता है नेत्र। नेत्र का मतलब भी आंख ही होता है। और नयन, नयन मतलब वो भी आंखों से ही होता है रिलेटेड। औरत, अब औरत को हम सिर्फ औरत थोड़ी ना कहते हैं, हम महिला भी कहते हैं और नारी भी कहते हैं। हम कहते हैं ना आज की नारी सब पर भारी, यानी नारी का मतलब भी औरत ही होता है और महिला का मतलब भी औरत ही होता है। घर, घर जिसमें हम रह रहे हैं उसके भी कई मतलब है। घर का होता है गृह, गृह बोलते हैं। कहीं हम कहते हैं ना कि नया नया घर बना है और नए घर का गृह प्रवेश है, तो गृह का मतलब होता है घर, ठीक है, घर का इनोग्रेशन। सदन, सदन का मतलब भी घर होता है। आपने देखा होगा कहीं के घर के बाहर नेम प्लेट पे लिखा होता है रामेश सदन, गर्ग सदन, यानी इनकी कास्ट के नाम से बताते हैं कि यहाँ पे ये रहते हैं, इनका घर है, सदन मतलब घर। बेटा, बेटा, बेटा का होता है सूत, सूत को भी बेटा कहते हैं। पुत्र, और पुत्र भी बेटा ही है। जल, जल यानी जो हम पीते हैं, जल को हम पानी भी कहते हैं, ठीक है, और नीर भी कहते हैं, नीर। बाग, बाग का मतलब क्या होता है? गार्डन, ठीक है, उसको हम इंग्लिश में, हिंदी में क्या बोलते हैं? बगीचा, उपवन, ठीक है, बगीचा, उपवन, ये बाग के अर्थ हैं। माँ, माँ को कई लोग माँ कहते हैं। पुराने पुराने जमाने में लोग क्या कहते थे? माँ, माता, जननी, ठीक है ना, माँ, माता, जननी। आगे है संसार। संसार यानी जिस दुनिया में हम रह रहे हैं। संसार का मतलब होता है जग, जग यानी जग का मतलब भी संसार ही होता है। जगत, जगत का मतलब भी संसार होता है। हवा, हवा का मतलब बेटा ये होता है हवा, जो ठंडी ठंडी हवा चलती है ना, हम उसे बोलते हैं हवा। हवा को हम बोलते हैं वायु और पवन, ठीक है, शुद्ध हिंदी में क्या बोलते हैं? पवन, वायु, पवन, ठीक है बेटा। ये आपके पर्यायवाची शब्द है, आपको समझ आ गए। आकाश, आंख, औरत, घर, बेटा, जल, बाग, माँ, संसार, हवा, ये जो पर्यायवाची शब्द हैं ये आपने अपनी हिंदी की उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं, ठीक है, और इन्हें याद भी करना है। बाकी कुछ भी होगा, कुछ भी आपने पूछना है, आप मुझसे क्लास में पूछ सकते हो, ठीक है बेटा, धन्यवाद।